अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? उम्मीद करती सब लोग खैरियत से होंगे और ठीक होंगे। तो आज हम बना रहे हैं karahi restaurant style with naan. तो अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये बहुत मज़े की और बहुत इजी रेसिपी है और बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी बन जाएगी आपकी कढ़ाई। तो अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो है चार कटे हुए टमाटर, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च हैं और दो कटी हुई प्याज और एक किलो मटन और ginger garlic paste two tablespoon और salt one teaspoon, half teaspoon हल्दी, one tablespoon red chilli powder और two tablespoon oil. Sorry two नहीं, फोर टेबल स्पून ऑयल। और हमने एक पैन ले लिया है। आज हम ये बनाएँगे कुकर पे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे ऑयल। उसके बाद इसमें मटन ऐड कर देंगे। उसके बाद इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे ताकि इसमें जो गोश्त की स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। और यहाँ पे ड्राई मसाला ऐड कर देंगे। फिर इसमें प्याज ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें कटी हुई हरी मिर्चें ऐड करेंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे हम कटे हुए टमाटर और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद इसमें एक कप के करीब पानी ऐड कर देंगे। और फिर इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आ, कुकर की सीटी लगा के इसको तीस मिनट तक पकने के लिए रख देंगे।
और अब तीस मिनट हो चुका है तो हमने इसको एक कढ़ाई में डाल दिया। उसके बाद हमने इसमें ऐड किया है बटर टू टेबल स्पून। अब इसमें क्रीम ऐड कर दिए तो क्रीम से बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आ जाएगा। तो बिल्कुल ये रेस्टोरेंट स्टाइल बनेगी। और यहाँ पे कुछ हमने मसाले लिए हैं तो इसमें है one tablespoon dried coriander, half teaspoon garam masala, one tablespoon red chilli flakes और और टू टीस्पून ज़ीरा और वन टीस्पून काली मिर्चें, पिसी हुई काली मिर्चें। और बाकी अब हम ये सारे मसाले इसमें ऐड कर देंगे। और उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसमें आप देख सकते हैं बबल्स बनना स्टार्ट हो गए हैं और अब हम इसमें ऐड कर देंगे कटी हुई अदरक। और ये बहुत ही अच्छी कढ़ाई बन के तैयार होगी जो आप रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं, बिल्कुल सेम वही होगी। और प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे बबल्स बनने शुरू हो गए और अब इसमें ऑयल ऊपर की तरफ़ आ चुका है तो उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिली। और अब इसमें ऐड कर देंगे कोरिएंडर लीव्स तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। अगर आपको नहीं पसंद तो आप नहीं ऐड करें। और हमारी कढ़ाई बिल्कुल बन के तैयार हो गई है, बहुत इजी रेसिपी है। और अब हम naan की तरफ़ आएँगे तो के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए हैं, हाफ़ बोल योगर्ट और two tablespoon oil, salt half teaspoon, sugar one tablespoon और मैदा दो बोल। और पानी लेंगे ज़रूरत के मुताबिक।
और अब हमारा आटा बिल्कुल लग गया और अब हम इसको ढक के रख देंगे एक घंटे के लिए। तो यहाँ पे एक घंटे बाद हमने इसके पेड़े बना लिए और इसको बेल लिया है। तो अब हम इसके ऊपर लगाएँगे पानी। तो पानी से क्या होगा, जब हम तवे को उल्टा करके इसको पकाएँगे तो ये हमारी रोटी गिरेगी नहीं तो उसमें चिपक जाएगी तवे में। तो अब हमारा बहुत अच्छा naan भी तैयार हो जाएगा। और अब हमने इसको तवे में रख दिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें बबल्स बन गए। और अब हमने तवा उल्टा कर दिया है तो आपको बिल्कुल उल्टा करके इसको रखना नहीं है। आप इसको हल्का हल्का साइड साइड कर, साइड करते करते तवे को देखते रहिएगा। और रोटी को रोटी आप देख सकते हैं बहुत अच्छी बन के तैयार हो रही है। और जब ये हल्की हल्की ब्राउन होना शुरू हो जाए तो फिर हम इसको निकाल लेंगे। तो ये बिल्कुल अच्छे से रोटी बिल्कुल हमारी मज़ेदार से बन के तैयार हो चुकी है। और अब हम इसको निकाल लेंगे तवे से। और आप पीछे से भी देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से सिक गई है। तो ये बिल्कुल हमारा बाहर जैसा ना, बाज़ार जैसा naan बन के तैयार हो चुका है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को रेसिपी पसंद आए। और अगर पसंद आए तो please like, share and subscribe to my channel. और कमेंट में आप लोग बता दिएगा कि नेक्स्ट रेसिपी कौन सी हो। और प्लीज़ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये सच में बहुत बहुत मज़े की बनी है। तो अल्लाह हाफिज़।